Hello friends, welcome to ABHI CLASSES. मैं अजीत कुमार आप लोग का बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। आज फिर से मैं आप लोग के लिए Geography का एक नया अपडेट लेकर के आ गया हूँ और Geography के चैप्टर फोर से कृषि का अपडेट लेकर, चैप्टर फोर का नाम कृषि और ये पार्ट टू रहेगा क्योंकि पार्ट वन हम दे चुके हैं और पार्ट वन में हमने बात की थी कि कृषि कैसे होती है, कृषि के क्या क्या प्रकार होती है, गहन जीविका कृषि, निर्वाह कृषि, खेती के प्रकार और खेती के आधुनिक और पारंपरिक तरीकों के विषय में बात किए थे। और ऐसे ही अपडेट पाने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने और बेल आइकन को दबाने के लिए भूलिएगा नहीं, क्योंकि यहाँ पर आपको लेक्चर के साथ साथ क्वेश्चन आंसर का भी अपडेट मिलते रहता है। और क्वेश्चन आंसर के लिए आप जरूर से जरूर हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। और PDF के लिए आप हमारे टेलीग्राम लिंक को ज्वाइन कर सकते हैं, टेलीग्राम में जुड़ सकते हैं। और उसके लिए आपको सिंपली करना क्या है कि जो लास्ट में पड़ा हुआ लिंक जो होगा डिस्क्रिप्शन में सबसे लास्ट में पड़ा हुआ लिंक टेलीग्राम का लिंक है, वहाँ से जाइए, आप टेलीग्राम में ज्वाइन कर सकते हैं। तो चलिए हम आप लोग सेशन आगे बढ़ाते हैं और समझते हैं इस चैप्टर में हम लोग को और क्या क्या चीज़ पढ़ना है। आज हम लोग जिस जिस चीज़ के विषय में बात करने वाले हैं वो है मुख्य फसल के विषय में कि आखिरकार कौन कौन से मुख्य फसल जो है भारत में, मुख्य रूप से भारत के विषय में बात करेंगे, भारत में कौन कौन से मुख्य फसलें हैं उनके विषय में बात करेंगे और उनके उगाए जाने के क्या क्या बातें होती हैं। तो सबसे पहले होता है कि मुख्य फसलें भारत में अनेक प्रकार के खाद्य और अखाद्य फसलें उगाई जाती है। ध्यान से सुनिएगा, खाद्य और अखाद्य। खाद्य का मतलब होता है वैसे वैसे फसल जिसको खाने के लिए उगाया जाता है, और अखाद्य का मतलब क्या हो जाता है कि वैसे फसल, यहाँ पर अखाद्य लिखना था, अखाद्य का मतलब वैसे फसल होते हैं जो खाने के उद्देश्य से नहीं बल्कि कुछ बनाने या बेचने के उद्देश्य से उगाई जाती है, उसको कहते हैं अखाद्य फसलें। तो ऐसा यहाँ पर इसलिए संभव हो पाता है, क्यों? क्योंकि यहाँ पर जो है ना, यहाँ की जो मिट्टी है, जलवायु है और कृषि की पद्धति है जो अंतर है, जगह जगह पर इसकी पद्धति में क्या क्या अंतर है, इसी कारण से यहाँ पर अलग अलग प्रकार के अनेक फसलों को उगाया जाता है। अगर खाद्य फसलों की बात की जाए तो कुछ अनाज है और कुछ गैर अनाज फसलें हैं जिनको खाद्य फसल में लिया जाता है। आगे चल के हम बात करेंगे कि कौन कौन से फसलें हैं। तो अब हम अगर बात करते हैं कि गैर अनाज फसलें और अनाज फसलें में क्या क्या आता है, तो सबसे पहले अनाज फसलों के विषय में बात करते हैं तो चावल आता है, गेहूं आता है, मोटे अनाज आते हैं, बाजरा, मक्का और दालें, ये सारे आपके अनाज फसलों में आते हैं। तो एक एक करके सबके विषय में बात करते हैं। तो बात करेंगे सबसे पहले चावल के विषय में। अगर समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक करते चलेगा और कॉमेंट में लिखिएगा हाँ सर लेक्चर बहुत अच्छा था, और आपको अगला कौन सा अपडेट चाहिएगा ये कॉमेंट कर दीजिएगा। तो अगला बात की जाए भारत चावल के विषय में, तो भारत चावल का दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश है, ध्यान रखिएगा दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक राज्य है। और चावल की कृषि के लिए क्या क्या चीज़ आवश्यक है ये सारी बातें भी देखते हैं। अगर इसे उगाने के लिए बात की जाए तो 25 डिग्री सेल्सियस की से भी ज़्यादा का तापमान की आवश्यकता होती है और और 100 सेंटीमीटर से अधिक की वर्षा की ज़रूरत होती है। 100 सेंटीमीटर से अधिक की वर्षा यानी कि पानी की ज़रूरत पड़ती है। और अगर इसके राज्य की बात की जाए तो हरियाणा, पंजाब, पश्चिम बंगाल और उत्तर प्रदेश इत्यादि राज्य में इसका, इसके उदाहरण है जहाँ पर बहुत ज़्यादा उत्पादन होता है, बड़ी मात्रा में उत्पादन किए जाते हैं। तो ये था चावल के विषय में। अब आगे बात करते हैं गेहूं के विषय में। लोग लेक्चर में लिखे हैं गेहूं। गेहूं की जो बात है वो बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। गेहूं भी कह सकते हैं कि गेहूं दूसरी, भारत की दूसरी सबसे महत्वपूर्ण खाद्यान्न फसल है। खाद्यान्न मतलब खाने के लिए उगाने वाला फसल है और भारत के उत्तर और पश्चिमी भागों में मुख्य फसल के रूप में पैदा की जाती है। मुख्य फसल यानी कि कुछ कुछ राज्यों में जो होता है ना, इसको ज़्यादा उत्पादन या फिर ज़्यादा खाने के लिए किया जाता है, तो इसे में हम लोग उसको मुख्य फसल के रूप में ले लेते हैं ताकि उसकी डिमांड वहाँ पर ज़्यादा होती है। अगर इसे बात की जाए तो ठंडे के तापमान में इसको उगाया जाता है और इसको 50 से 75 सेंटीमीटर की वर्षा की जरूरत होती है, यानी कि ज़्यादा वर्षा की जरूरत नहीं होती है धान के मुकाबले में। और बात की जाए हरियाणा और पंजाब और मध्य प्रदेश, इन सब में क्या होता है, बहुत ज़्यादा उत्पादन यानी कि ज़्यादा मात्रा में उत्पादन किया जाता है गेहूँ का उत्पादन। ये कह सकते हैं बृहद उत्पादन ये राज्य है ये सारे। तो आपको सिंपल सा करना क्या है कि जो भी टॉपिक हम क्लियर करते जा रहे हैं जैसे गेहूं और चावल, तो मुख्य रूप से आपको पॉइंट याद रखना है कि कौन से राज्य में और उसके तापमान वगैरह भी थोड़ा सा याद रखना है। सिंपल सा, और आपको ये सारी बातें समझ में आता होगा, बिल्कुल पॉइंट वाइज पॉइंट रखें, समझने में कहीं दिक्कत होगा जरूर कमेंट कीजिएगा। अगला जो पॉइंट है मेरा वो मोटे अनाज। मोटे अनाज के विषय में तो ज्वार, बाजरा, रागी ये जो है मोटे अनाज के रूप में भारत में उगाए जाते हैं, मुख्य रूप से मुख्य मोटे अनाज के रूप में भारत में उगाए जाते हैं। इसमें होता है क्या, इसमें पोषक तत्व की मात्रा जो होती है बहुत अधिक होती है। इसमें पोषक तत्व की मात्रा बहुत होने के कारण क्या होता है, ये जो कह सकते हैं जानवरों के लिए ज़्यादा उपयोगी होता है। ऐसा नहीं कि मनुष्यों के लिए नहीं होता, मनुष्य भी इसको खा सकते हैं, लेकिन पुराने ज़माने में इसका उपयोग करते थे मनुष्य, लेकिन अब इनका प्रयोग नहीं कर रहे हैं और अब केवल जानवरों के लिए प्रयोग में लाया जाता है। तो अब अगर बात की जाए उदाहरण के लिए, इसमें जो है प्रचुर मात्रा में लोहा, कैल्शियम, सूक्ष्म पोषक तत्व और खुशी जो खुशी मिलती है, ये सारा चीज़ जो, जो कह सकते हैं भूसी वगैरह, यानी जो भूसी का जो होता है वो सारा चीज़ इस मोटे अनाज में मिलता है, खुशी नहीं लिखना था। और ज्वार जो बा, बात की जाए तो महाराष्ट्र, और बाजरा के लिए बात की जाए तो उत्तर प्रदेश, और रागी के लिए बात की जाए तो कर्नाटक, ये सारे राज्य जो है इंपॉर्टेंट राज्य है, इनके लिए सबसे ज़्यादा उत्पादन इन राज्यों में किया जाता है। तो सबको अलग अलग करके लिख लिया ताकि आपको समझ में आ जाए। तो अगला जो बात है वो है बाजरा। बाजरा के विषय में तो यह बलुआ और उथली काली मिट्टी में उगाया जाता है, याद रखिएगा, बलुआ और उथली काली मिट्टी में। अगर बात की जाए तो राजस्थान, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र, गुजरात इसके मुख्य उत्पादक राज्य है और यह शुष्क प्रदेशों की फसल है। शुष्क मतलब सूखे प्रदेशों की फसल है। अगर सूखे प्रदेशों की फसल है यानी कि तापमान क्या होगा, ज़्यादा होगा, तापमान ज़्यादा होगा और वर्षा की मात्रा कम होगा। अगला जो है वो मक्का है। मक्का की बात की जाए तो 21 डिग्री सेल्सियस से 27 डिग्री सेल्सियस के तापमान में तापमान की जरूरत होती है इनको, और इन तापमान में ये अच्छी तरह से उगाया जा सकता है। अगर राज्य की बात की जाए तो कर्नाटक, उत्तर प्रदेश, बिहार और आंध्र प्रदेश मुख्य फसल के रूप में, और मध्य प्रदेश में मक्का के प्रमुख उत्पादक राज्य, ये सारे राज्य मक्का के प्रमुख उत्पादक राज्य है। यहाँ पर बृहद मात्रा में इनका उत्पादन किया जाता है।
अब जो है अंतिम वो है दाल। दाल के विषय में, दाल भी बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट और प्रोटीन युक्त फसल है। इससे हमें प्रत्येक दिन दाल खाना जरूरी होता है। दाल खाने से आपको जो होता है ना प्रोटीन मिलता रहता है और आप ग्रो करते हैं और आपके मस्तिष्क में सारा चीज़ होता है। ये साइंस की बात है, आप साइंस में जरूर पढ़िएगा। चलिए हम लोग बात करते हैं भूगोल में क्या पढ़ना है कि भारत के विश्व में दाल का सबसे बड़ा उत्पादक तथा उपभोक्ता वाला देश है। उत्पादक भी है और उपभोक्ता, यानी कि उत्पादन भी करता है और खुद उसका उपभोग भी करता है। ये सबसे बड़ा है, सबसे बड़ा उत्पादक ऐसा है, ठीक है ना। अगर बात की जाए शहरी शहरी खाने में तो दाल सबसे अधिक प्रोटीन उत्पादक होती है। और अगर तूर, अमित, अरहर, उड़द, मूंग, मसूर, मटर और चना, ये सारे जो है कह सकते हैं मूंग के पर, दाल के प्रकार है। और ये जितने भी दाल है ये भारत के मुख्य दलहन फसलों के रूप में उगाए जाते हैं। और बात की जाए तो यह फसल शुष्क तापमान में भी उगाए जा सकते हैं, यानी कि जहाँ पर कम तापमान, सॉरी जहाँ पर ज़्यादा तापमान है, कम वर्षा होती है, वैसे तापमान में भी उगाया जाता है। दाल को कम नमी की आवश्यकता होती है, नमी की आवश्यकता कम होती है, यानी कि पानी की आवश्यकता कम होती है। अगर बात की जाए तो राजस्थान, उत्तर प्रदेश, मध्य प्रदेश, महाराष्ट्र और कर्नाटक जो है ये बड़ी स्तर पर इनका उत्पादन किया जाता है। तो ये था जो है और खा, सॉरी खाद्य फसलों के विषय में जो कुछ अनाजों के विषय में हम लोग बात किए। अब हम लोग जो अगला बात करने जा रहे हैं उसके विषय में थोड़ा सा गौर करते हैं और उसको समझने की कोशिश करते हैं। और वो खाद्यान्नों के अलावा जो फसल होती है जिन्हें हम गैर अनाज फसलें भी कहते हैं, उनके विषय में थोड़ा सा गौर करते हैं। तो वो कौन कौन से फसल है जो गैर अनाज फसलों में आता है, यानी कि ये अनाज तो है लेकिन इसको गैर अनाज में लिया जाता है, क्योंकि इनका जैसे कि गन्ना हो गया, तिलहन हो गया, चाय हो गया, कॉफ़ी हो गया, ये एक प्रकार का फसल तो है परंतु इनको अनाज के रूप में नहीं बल्कि एक अलग रूप में इसका उत्पादन किया जाता है। जैसे एग्जाम्पल के लिए गन्ने का उत्पादन किया जाता है चीनी या गुड़ बनाने के लिए, तिलहन का उत्पादन किया जाता है तेल निकालने के लिए, चाय और कॉफ़ी का आपको पता ही है, नाम से ही पता चलता है। तो एक एक करके इन सब के विषय में भी बात करते हैं। तो सबसे पहले बात करने जा रहे हैं हम लोग गन्ना के विषय में। गन्ना के विषय में हम लोग बात करने जा रहे हैं। गन्ना के विषय में अगर बात किया, थोड़ा सा स्लाइड डिस्टर्ब हो गया, इसको मैनेज कर लेते हैं। तो अगर गन्ना के विषय में बात किया जाए तो गन्ना जो है अखिल डिग्री सेल्सियस, यानी कि आखिर जो है ये बात की जाए तो 27 डिग्री सेल्सियस तक का तापमान की आवश्यकता होती है, ठीक है ना। इतना ही सब आपको याद रखना है कि 27 डिग्री सेल्सियस तक के तापमान की आवश्यकता होती है और 75 से 100 सेंटीमीटर की वर्षा की भी आवश्यकता होती है। अगर बात की जाए राज्य के तो हरियाणा, पंजाब, उत्तर प्रदेश, महाराष्ट्र में ही इनका बहुत बड़ा उत्पादन किया जाता है, बहुत ज़्यादा मात्रा में उत्पादन किया जाता है। अगर बात की जाए तो ये जो उत्पादन इसलिए होता है क्योंकि ये इंडस्ट्रियल एरिया में आता है और उधर जो होता है गुड़ और चीनी बनाने की मात्रा बहुत ज़्यादा होती है, इसलिए इन क्षेत्रों में इनका उत्पादन बहुत ही बृहद मात्रा में किया जाता है। चलिए अब अगला बात करते हैं। दूसरा कारण इसका ये भी है उधर उगाने का, क्योंकि उधर जो है कह सकते हैं वर्षा का पानी का असर ज़्यादा रहता है और उधर जो है हिमालय के किनारे क्षेत्र है, जिसके कारण पानी की कमी भी नहीं होती है। अगला जो है आपका तिलहन फसल है, उसके विषय में बात करते हैं। भारत में मूंगफली, सरसों, नारियल तेल, सोयाबीन, अरंडी और बिनौला जैसे अलसी और सूर्यमुखी मुख्य तिलहन फसलों के रूप में उगाया जाता है। अगर बात करते हैं यह सबसे खाने योग्य होता है। यह सब जितने भी फसल, जितने भी तेल के बारे में बात करें सब खाने योग्य है और इसे खाने पकाने में प्रयोग किया जाता है, खानों को पकाने में प्रयोग किया जाता है। आंध्र प्रदेश, तमिलनाडु, गुजरात के क्षेत्र तक जहाँ इसकी बड़ी मात्रा में उत्पादन किया जाता है। तो ये थे तिलहन के विषय में जो हम बात किए। अब अगर बात की जाए चाय के विषय में, चाय चाय से आपको पता चल जाता है कि जो ये खाने के जो खाने के लिए उष्ण और उष्णकटिबंधीय जलवायु की आवश्यकता होती है, यानी कि चाय को उगाने के लिए कह सकते हैं। और चाय की झाड़ियाँ उगाने के लिए वर्षा भर कौशलतम, यानी कि वर्ष भर जो है यहाँ पर कुशलतम कार्य होना चाहिए और यहाँ पर हल्का हल्का वर्षा भी होते रहना चाहिए इस चाय की कॉफ़ी के, चाय के विषय में। अगर कॉफ़ी की बात किया जाए तो भारतीय गुणवत्ता वाले कॉफ़ी पूरे विश्व में मांग है, यानी कि भारत में जिस प्रकार की कॉफ़ी उगती है उस कॉफ़ी की पूरे विश्व भर में मांग है। और अगर बात की जाए क्षेत्र के विषय में, असम, केरला, तमिलनाडु, कर्नाटक बहुत बड़े उत्पादक है, उत्पादन किया जाता है। तो ये थे चाय कॉफ़ी के विषय में। अब जो हम लोग बात करने वाले हैं वो है बागवानी फसलें। अगर समझ में आ रहा तो कमेंट करते जाइएगा कि हाँ सर समझ में आ रहा है। और ऐसे ही अपडेट पाने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करने के लिए नहीं भूलिएगा। वीडियो को भी लाइक कर दीजिएगा प्लीज़, वीडियो को लाइक नहीं करते आप लोग, इतना मेहनत करके बनाते हैं, प्लीज़ वीडियो को लाइक करते चलिएगा। तो बात करते हैं बागवानी फसलों के विषय में। तो फलों और सब्जियों के उत्पादन को हम लोग क्या कहते हैं, बागवानी फसलें कहते हैं। फिर से एक बार रिपीट कर देते हैं कि फलों और सब्जियों के उत्पादन को बागवानी फसलें कहते हैं। भारत में बागवानी फसलें दूसरा सबसे बड़ा उत्पादक देश में से एक है। अगर बात की जाए तो महाराष्ट्र आमों के लिए, अगर बात की जाए केरला तो केलों के लिए, जम्मू कश्मीर सेब के लिए, प्रसार पूरे विश्व में, पूरे विश्व में ये सारी बातें मालूम है कि यह जो राज्य है इन सब चीज़ के लिए फेमस है। और अगर बात की जाए तो भारत पूरे विश्व के तेरह प्रतिशत सब्जियां उगाता है। तेरह प्रतिशत पूरा विश्व का तेरह प्रतिशत सब्जी आपके ही भारत में उगाया जाता है। तो चलिए अगला बात करते हैं। अगले पॉइंट अगर बात की जाए तो आम बात है वो अखाद्य फसलें। अखाद्य फसलें का विषय में हम लोग बात करेंगे, यानी कि वैसे फसल जिसको हम लोग खाने के लिए हम लोग नहीं उगाते हैं। तो आपका रबड़ है, रबड़ पहला हो जाता है, दूसरा है रेशेदार फसलें, ठीक है ना, ये रेशेदार फसलें एक ही है। दूसरा आपका कपास और तीसरा है जूट। तो इन तीनों के विषय में हम लोग देखते हैं एक एक करके कौन कौन से रेशेदार अखाद्य फसलें। तो सबसे पहले आपका रबड़ है, ये भी एक प्रकार का फसल याद रखिएगा। रबड़ है, रबड़ का बहुत ज़्यादा नमी की आवश्यकता होती है और ये आर्द्र जलवायु में इसको उगाया जाता है। 200 से भी ज़्यादा की वर्षा की आवश्यकता होती है और 25 डिग्री सेल्सियस से भी कम, सॉरी ज़्यादा का तापमान चाहिए होता है। किसके लिए? रबड़ के लिए। और इसे केरल, तमिलनाडु जैसे राज्यों में उगाया जाता है। ये भारत की बात है, समझ में आ रहा है। अगला है रेशेदार फसलें। तो रेशेदार फसलें में दो लिए हैं, पहला है रेशम। तो रेशम की बात की जाए तो इसके लिए रेशम कीड़े की आवश्यकता होती है रेशम को बनाने के लिए। और रेशम के कीड़े को कोकून, रेशम के कीड़े से हमें कोकून प्राप्त होता है और उस कोकून से धागा और धागा से फिर कपड़ा तैयार किया जाता है। और जो मालवारी पेड़ों की हरी पत्तियों पर लगता है, ये कीड़े जो मिलता है कहाँ मिलता है? मालवारी पेड़ के हरे पेड़ों पत्तियों पर मिलता है।
अगला बात की जाए इसी के विषय में तो रेशम जो है उत्पादन के लिए रेशम के कीड़े का पालन रेशम उत्पादन कहलाता है, यानी कि जो रेशम के कीड़ों को जो पालते हैं उसको रेशम उत्पादन कहते हैं। तो ये था रेशम के विषय में। अगला जो है कपास के विषय में, इस फसल को उगाने के लिए उच्चतम तापमान, हल्की वर्षा और या फिर सिंचाई भी कर सकते हैं आप इसके लिए, और खिली धूप की आवश्यकता होती है। इसे कंकड़, इसे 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 पकड़कर तैयार होने, सॉरी पककर तैयार होने में, इसे पककर तैयार होने में छः से आठ महीने लगते हैं। यहाँ पर थोड़ा सा मिस्टेक हो गया था, समझने की कोशिश कीजिएगा। पककर तैयार होने में यहाँ पर लगना था, तो वो क्या होते हैं, छः से आठ महीने का समय लगता है। अगर राज्य की बात की जाए तो महाराष्ट्र, गुजरात, मध्य प्रदेश, कर्नाटक, आंध्र प्रदेश, तेलंगाना, पंजाब, हरियाणा और उत्तर प्रदेश कपास के मुख्य उत्पादक राज्यों में से एक है। अब हम लोग बात करने वाले हैं अगला, और वो है जूट के विषय में। तो जूट के विषय में हम आपको बता देते हैं, जूट जूट जो है सुनहरा रेशम भी कहा जाता है, सुनहरा रेशा भी कहा जाता है, क्योंकि ये सोने के कलर का दिखता है तैयार होने के बाद, इसलिए इसको सुनहरा रेशा भी कहा जाता है। जूट होता है जूट, ठीक है ना। पश्चिम बंगाल, बिहार और उड़ीसा और तथा मेघालय जो है जूट के प्रमुख उत्पादक राज्य है। और इसका प्रयोग बोरियां, चटाई, रस्सी, तंतु व धागे, गलीचे और दूसरी दस्तकारी वस्तुएं बनाने में किया जाता है। तो प्रयोग भी देख लिया हम लोग। अब अगर बात की जाए तो अभी आप लोग जूट के वस्तु को कम देखते हैं, कारण क्या है कि इसकी उच्च लागत के कारण इसको उगाने में ज़्यादा लागत लगता है, और कृत्रिम रेशे और पैकिंग सामग्री के विशेषकर नायलॉन की कीमत कम होने के कारण, समझे, तो इसके कारण ये बाजार में इसकी मांग क्या हो गई है, कम हो गई है। तो ये थे जूट के मांग के कम होने के कारण। अब अगला जो बात करने वाले हैं वो है कि विभिन्न प्रकार के फसलों से वजह से भारत को कृषि प्रधान राष्ट्र भी कहा जाता है। इन्हीं और जितने भी हम लोग बात किए इन्हीं फसलों के विषय में भारत को कृषि प्रधान राज्य भी कहा जाता है। तो ये था आज का अपडेट जो हम लोग हम आपके लिए लेके आए हैं। अगला जो अपडेट है इसी चैप्टर से रहेगा कि कौन-कौन से नए-नए बदलाव प्रौद्योगिकी विषय में और प्रदूषण के विषय में, वो सारी चीज़ें बात देखेंगे, और फसल के नए नए क्या प्रारूप है उन सब के विषय में हम लोग आगे आने वाले पार्ट्स में देखेंगे। उम्मीद करेंगे कि यह पार्ट आपके लिए बहुत ज़्यादा जरूरी होगा, और ऐसे ही पाने के लिए अपडेट हमारे चैनल को सब्सक्राइब करने ना भूलिएगा, और PDF के लिए हमारे टेलीग्राम को जरूर ज्वाइन कर ले। टेलीग्राम में लिंक आप डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और अगर आप पार्ट वन नहीं देखें या फिर ज्योग्राफी का कोई भी अपडेट नहीं देखें तो डिस्क्रिप्शन में पड़े हुए ज्योग्राफी के प्लेलिस्ट में जाइए और वहां से आप सारे वीडियो देखें, क्योंकि आपके लिए यहाँ पर ढेर सारे अपडेट दिए हुए हैं। तो अगर आप सारे वीडियो देखते हैं तो ही आप समझ पाएंगे इस चैप्टर को। उम्मीद करेंगे अच्छा लगा होगा। जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।